अगेनी chemistry के अंदर अब आपको क्या कर लेना चाहिए जिससे जेई means में आने वाले विपर में आपको बहुत जगा परेशानी ना हूँ कुछ selected topics only कुछ selected topics नामी गिरामी topics में आपको बताने वाला हूं कि इतना ही काम सिरफ इतना ही काम आप अगले 15 दिन में कर पाएंगे जो आप बहुत अराम से कर पाएंगे सिरफ उन्ही topic में focus करने जा रहा हूं तो आईए दोस्त एक एक बातों को बहुत अराम से चीजों को सीखते विचलना सबसे पहला segment जो मैं start करने जा रहा हूं that would be general organic chemistry कि आप GOC में क्या कर लीजे GOC एक important topic है आप aromaticity को बहुत अच्छे से कर लीजे aromaticity यानि कौन से compound aromatic है कौन anti-aromatic कौन known aromatic means me even in advance ऐसे questions आते नहीं है stability of intermediate की मैं बात करूँ तो तीन अपने पास intermediates रहते हैं that would be carbocatine, carbon free radical and carbonine आप इन तीनों के stability order के questions लगा लीजे and last acidic and basic strength acidic और basic strength को भी बहुत अच्छे से कर लोगे तो यकीन मानी आने वाला question इनी में से ही आ जाएगा और आप काम भी आसान हो जाएगा यानि इतना पार्ट तो आपको बहुत शिद्दत से करना ही रहेगा अब hydrocarbon में क्या पढ़े NCRT के इसाब से hydrocarbon में वैसे तो तीन segment है कौन-कौन से मैं बात करूँ तो तो वो है alkene, alkene और alkine आप यदि alkene को कर लें मैं सिरफ ये मानते वे बता रहाँ कि आपके बास 15 दिन है और आपको इन 15 दिन में यही selected topics करने है as in क्योंकि आपको inorganic भी करना है आपको physical भी करना, आपको physics भी पढ़ना, आपको mathematics भी पढ़ना है तो वो चीज़े चौट कर पाएंगे alkene के अंदर भी देखो दो बाते बस आप ध्यान रखना एक तो कि कार्बोगेटाइन का rearrangement दो reactions में रहता है एक तो reaction with HX और reaction with पानी इन में तो कार्बोगेटाइन बन के रही ये range होता है बाकी halogen का जो addition होता है वो NCC के recording होता है दो reaction काम की है oxy-mercuration, demercuration and hydro-boration oxidation ये दोनों बाते भी आप जरूर ध्यान रखेंगे इतना इतना बास alkene, alkene में आपको soda lime decarboxylation याद है उससे काम चल जाएगा alkene को बसा नाम से पढ़ लेना अब आताती है class 12 में, chapter number 10 में that is halolkenes, halolverines खोड़ा से important है इसमें काह नामी गिरामी बात तो आपके 4 पढ़के जानी है जरूर SN1, SN2, E1 और E2 आप substitution और elimination दोनों पढ़ कर जाएंगे अच्छे से वो भी उसमें भी कौन dominating है substitution और elimination में दोस्त धिहान रखना elimination dominating है substitution और elimination में dominating कौन? elimination इतनी पात आप जरूर धिहान रखते वे चलेंगे और यहां से जो 4 embedded nucleophile की reaction है कौन कौन सी? alkyl की reaction na cn के साथ agcn के साथ k no2 के साथ और agn no2 के साथ यह 4 reactions भी आपको जरूर देखते हुए जानी है इतना काम आप कर लेना halogenes में halogenes में जो important point है यही है कि benzene पे लगा halogen नहीं जाता लेकिन कभी electron withdrawing group लगा दूँ लेकिन कभी electron withdrawing group लगा दूँ तो यह reaction हो जाती है reaction is SN2AR आप सिरफ इतना दियान रख लेना आप सिरफ इतना ही दियान रख लोगे तो आप आएंगे कि आप चीजों को revise भी कर पा रही है और काफी सारे नामी गिरामी काम के points आपके कभजे में भी आ गई है alcohol phenol ether काफी important है alcohol से दो बाते एक तो lucas reagent क्योंकि ठंड है तो देखो writing थोड़ा बहुत ऐसा हो सकता है काफी ठंड है आप जहां पे होंगे वहां पे भी शांदा ठंड हो रही होगी lucas reagent कौन से degree का alcohol सबसे तेज reaction देता है तो द्यान रखना 3 degree alcohol then 2 degree then 1 degree instant अगले में काम की बात करूँ तो यहां पर दोस्त फिनोल की reaction आप Bromine Water के साथ जरूर पढ़कर जाएंगे पिनोल की reaction Bromine Water के साथ पढ़कर जाएंगे और Bromine Plus carbon dioxide के साथ पढ़कर जाएंगे बहुत selected चीज़े मैं बता रहा हूँ ताकि आप ये topics पढ़ भी सकते हैं revise भी कर सकते हैं और आने वाला question आपका गलत नहीं होगा ether, ether में सिरफ दो बाते धिहान रखना कौन-कौन सी बाते एक तो reaction of ether reaction of ether with water और दूसरा है यू मानते हैं कि आपकी priority में आपको ये काम करना है priority में आपको काम करना है क्योंकि आपके पास यू नहीं है ना कि आपके पास content थोड़ा है आपके पास number of chapters कम है आपके पास बहुत सारे chapters है यदि आप सारा revise कर पा रहे हैं well and good but last moon पे ये सारी form पढ़ना है hello form मैंने सारी naming reaction पढ़ा भी रखी है आप वीडियो का description भी check कर सकते हैं या even search भी कर सकते है naming reaction by with my name अने रुदवालिया आपको वीडियो मिल भी जाएंगी hello form अगला नामी कि रामी reaction एलोल रियक्शन and third is canisaro आप ये तीनों चीज़ी पढ़ लोगे तो आप मानिए का क्या आपका गाम आसान हो गया है उसके बाद परकिन usually means नहीं पूछता बर्स परकिन का product क्या बन रहा है cinnamic acid बनता है वो आप धियान रखना ठीक है ये तीनों important है ये तीनों important है आप तीनों को बस एक बार देखकर चल जाना carbonil खतम याप यकीन मानिए 15 दिन में आप इनको बहुत शिदत से बहुत आराम से पढ़ भी सकते है amines छोटू है बट important है important chapter है काफी सारी चीज़ें है यार इसमें तो काफी सारी बाते हैं मेरे को जो बतानी है gabriel thalamide thalamide synthesis only one degree elevating amines के लिए carbyle amine test carbyle amine test hinzberg test मैंने सारी चीज़े पढ़ा रखे हैं POC hinzberg test पुरा POC आप YouTube पे सर्च करेंगे only POC लिखेंगे तो मेरा ही वीडियो यार उपर आता है आप लीज उसको कवर कर लीज़े क्यापी important है practical organic chemistry सारे lab test एक शौट में पढ़ा रखे हैं जरूर देख कर जाना gabriel thalamide carbyle amine test hinzberg test अगला reaction Hoffman bromomide test Hoffman bromomide reaction Hoffman bromomide reaction और दोस्त ये reaction भी जरूर देख कर जाना कि aniline की bromomide water के साथ reaction में 246 वाला product बनता है और महा important reaction है बहुत बहुत ज़्यादा important HNO3 डालते हैं तो तीन product मिलते हैं para plus meta plus ortho para का percentage है 51% meta is 47% बचा हुआ 2% मिलता है ortho और meta मिलता है due to due to anilineum iron due to anilineum iron बहुत नामी ग्रामी चीज़े मैं आपको बता रहा हूँ कि आप बार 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 इनी भी देख लेंगे तो आपका आने वाला question गलत नहीं होगा काफी important test रह जाते हैं diazonium की reactions देखो छोटू है वाट काफी important सारी चीज़े diazonium की test diazonium reactions उनमें सारी reactions आपको पढ़ कर जानी है और और even amines तो मैंने one shot में पढ़ा भी रखाया please उसको cover कर लेना मेरे youtube पे जब आप search करेंगे तो आप काफी सारी चीज़े पाएंगे कि मैंने बहुत आराम से उसारी चीज़े पढ़ा रखी है मुने जरूर देखेगा diazonium की coupling reaction देखने है दो coupling reaction है phenol के साथ और aniline के साथ phenol के साथ orange color aniline के साथ yellow color biomolecules थोड़ा सा परिशान करता है important है दोस्त carbohydrate में carbohydrate में आप सिरफ यह देखकर जाना कि glucose की common reactions and fructose की उसमें भी osazone formation के लिए 3 mol phenyl hydrazine चाहिए disaccharide में न disaccharide के अंदर यह धियान रखना MSC से धियान रखेंगे maltose chucrose and this is lactose याद रखने के मैं सी बोल रहा हूं और एक बहुत नामी गिरावी faculty भी आप मैरे इंडिया में organic chemistry that is MSC Chauhan Sir उनी से मैंने link करते भी इसको धियान रखता हूं और class में भी इसी तरह बताता हूं that is maltose, chucrose and lactose इसमें धियान रखना chucrose जो है वो एक non-reducing sugar है chucrose is a non-reducing sugar धियान रखेंगे के यह वाला point now थोड़ा सा आगे चलते है थोड़ा सा आगे चलते है polysacryde में दो बाते बस धियान रखना polysacryde के अंदर polysacryde आपको बस देखना है starch और cellulose के बारे में amino acid की सारे tricks मैंने पढ़ा रखें प्लीज एक बन amino acid go through जरूर कर लेना amino acid go through जरूर कर लेना यहनी point बस इतना ही धियान रखेंगे तो आपको question सही हो जाएगा बहुत ज़ादा आपको परिशानी नहीं होगी vitamins को चाहें तो read कर सकती है और मैं एक recommend कर रहा हूँ मैं एक recommend कर रहा हूँ मैंने एक video बना रखे I think 15 से 20 मिनट के होगी सारे lab test of biomolecules lab test of biomolecules का video जरूर देख लेना कोई भी आपको topic पढ़ना है मेरे नाम से वो topic सर्च करना आपको जरूर मिलेगा आप उसका video देखें और topic को cover करें यहनि जितनी बाते बस मैंने बता दी हैं आपको जितनी बाते मैंने आपको बता दी हैं उतनी ही बात आप cover कर लोगी 15 दिन में आप इनको आराम से नुटा भी सकते हो इवन दो बार आप इस सारी चीज़े पढ़ लोगी ना तो आने वाला question maximum minimum से आएगा और आपका काम आसान हो जाएगा आपको टापिक आराम से cover भी कर लेंगे उमीद कर रहा हूं ये बाते जो मैंने आपको बताइगे organic chemistry में आपको help होगी इन में भी individually ये आपको पढ़ना है 15-15 मिनट में ये chapter पढ़ाई दो ना तो मैं वो काम भी कर दूँगा ताकि आपकी help हो जाए आपको टापिक कबर कर लें ठीक है इन औरगेनिक औरगेनिक के लिए ऐसा कुछ sequence जिए तो जरूर बता देना उमीद कर रहा हूं इस सारी बात है आपको clear हो गई होंगी ठीक है session को फिर यहीं पर रोक रहा हूं और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और कोई भी सेगमेंट आपको चाहिए तो कमेंट करके जरूर बताना उस पर वीडियो में शेयर कर दूँगा और लग फ़र यर जैमेंस